हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर, और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय wifistudy 2.0 official YouTube channel पर। तो सबसे पहले सभी विद्यार्थी एक बार session को भैया शेयर कर दीजिएगा, session को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को फटाफट से सभी के सभी विद्यार्थी एक बार Subscribe कर देंगे। बेहतरीन तरीके से हम लोग शानदार जानदार यहाँ पर क्वेश्चंस डेली 11 बजे डिस्कस करते हैं। तो एक बार सभी के सभी विद्यार्थी जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ पर, सभी लोग एक बार तेजी से प्यारे विद्यार्थियों session को फटाफट से शेयर कर दीजिए। सारे लोग जितने लोग भी जुड़े हुए हैं एक बार तेजी से आप सभी लोग भैया session को शेयर कीजिए, session को लाइक कर दीजिए और चैनल को फटाफट से Subscribe कीजिए। बेहतरीन तरीके से हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं और इसके साथ आज आपकी बहुत ज़बरदस्त क्लासेस चल रही हैं। कहाँ पर? अनअकैडमी लर्नर ऐप पर 1 बजे क्लास है, जुड़ना मत भूलिएगा, ठीक है। और मुझे फॉलो सभी लोग करेंगे, जब फॉलो करोगे तो नोटिफिकेशन मिलेगा, मेरी क्लास से जुड़ेंगे अनअकैडमी लर्नर ऐप की। किसी भी कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं अनअकैडमी पर तो A B sir ten code लगाइए और इसके माध्यम से आप लोगों को डिस्काउंट निश्चित रूप से मिलने वाला है आप सभी विद्यार्थियों को, ठीक है भाई। कोई भी टेस्ट सीरीज आप एकदम फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। और ये एक 13 तारीख को जबरदस्त टेस्ट है जिसमें लैपटॉप, मोबाइल फोन और बहुत सारे आपके शानदार जानदार प्राइस हैं। फ्री में इनरोलमेंट करो, कोड लगाना है ए बी सर टेन, कहाँ पे लिखना है? यूज कोड में इनरोलमेंट करो। 13 तारीख को 12 बजे टेस्ट दीजिए, 60 क्वेश्चन 60 मिनट में शानदार जानदार ssc का टेस्ट होने वाला है, यानी कि सारे के सारी चीजें आने वाली हैं। तो एक बार इसमें इनरोलमेंट फ्री में जरूर करिएगा सभी के सभी विद्यार्थी, और अपने जितने मित्र हैं उन सभी मित्रों से भी कहिए इनरोलमेंट करें और भैया यहाँ पर तैयारी करें बढ़िया से, अपना स्कोर भी देखें और साथ में प्राइज भी जीतें। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जरूर लीजिए, हर एक चीज में प्रायोरिटी मिलने वाली है। और रेज हैंड का प्रयोग जरूर किया करो, सीधे एजुकेटर महोदय से बातचीत कर सकते हैं रेज हैंड पर क्लिक करके। दूसरी बात, Ask a Doubt by Unacademy पर अपना सवाल पूछिए और इमेज फॉर्म में क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर सेंड कर सकते हैं। आइकॉनिक लेना हो तब भी A B sir ten code लगाना है, और अगर प्लस कोर्स लेना है तब भी A B sir ten code ही लगाना है आप सभी लोगों को। और ये एक साल है, इससे ऊपर का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो भैया यहाँ पर 6 महीने का एक्सटेंशन मिलता है। और मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर सभी लोग जुड़ जाइएगा, ठीक है। पहला सवाल है, कौन सा खेल और खिलाड़ियों की संख्या का सही समूह नहीं है? फटाफट आंसर कीजिए भाई, फास्ट।
एमए वालों के बिल्कुल है भाई, सभी के लिए है ये, ऑल इन वन क्लास है। अगर आप ssc की तैयारी कर रहे हो, रेलवे कर रहे हो, डीएसएसबी की कर रहे हो, या यूपीएससी कर रहे हो, या स्टेट पीएससी कर रहे हो, आरएएस आरपीएससी, कोई भी एग्जाम, सभी के लिए क्लास फायदेमंद है आपकी। ठीक है भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। सारे लोग शेयर कर देंगे session को। देखो बहुत बढ़िया सवाल है। आइस हॉकी कनाडा का गेम है भैया, ये कनाडा का, इसमें छह खिलाड़ी होते हैं, एकदम सही है। बेसबॉल ये यूएसए का गेम है भाई, इसमें नाइन प्लेयर्स होते हैं, एकदम सही है। बास्केटबॉल, इसमें भैया छह खिलाड़ी नहीं, इसमें आपके पांच खिलाड़ी होते हैं। कितने होते हैं? पांच, तो इसलिए यही मिसमैच है। बाकी चेस में भी एक होता है। ऐसे यहां पर एक डालोगे, चार खिलाड़ी पोलो में, बहुत ध्यान से समझिएगा, पांच खिलाड़ी बास्केटबॉल में, पांच खिलाड़ी बास्केटबॉल में, छह खिलाड़ी वॉलीबॉल में, छह खिलाड़ी वॉलीबॉल में, सात खिलाड़ी तीन खेलों में हैं, एक वाटर पोलो में, दूसरे नेटबॉल में, तीसरे कबड्डी में। सात खिलाड़ी तीन खेल में, नौ खिलाड़ी दो दो खेल में, एक बेसबॉल में और दूसरा खो खो में। और इसी तरीके से छह खिलाड़ी वॉलीबॉल और किसमें मैंने बोला आइस हॉकी में, दोनों में छह हो जाते हैं। ठीक है भाई, gk जीएस भाई साहिल संडे, सारे लोग एक बार शेयर जरूर कर देंगे session को। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेशनल स्टार्टअप डे ये कब मनाते हैं? 21 जनवरी, 22 अप्रैल, 7 अप्रैल या 16 जनवरी को? फटाफट सारे विद्यार्थी session को भैया शेयर करेंगे। फिल्मी दुनिया वाले, ये कोई आईडी है, रोमित सिंगल हैं, साहिल हैं, सारिका हैं, सुरभि हैं, सारे लोग शेयर करेंगे भाई जबरदस्त तरीके से, और बहुत ध्यान से इसको एक एक प्रश्न का उत्तर देना है। National startup day celebrated on sixteen January, 16 जनवरी को। 22 अप्रैल को मनाते हैं विश्व पृथ्वी दिवस। विश्व पृथ्वी दिवस सात मनाते हैं 22 अप्रैल को। 7 अप्रैल को मनाते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस। ठीक है भैया, अगला सवाल है, जो पहला डी ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप होगी वो कहां पर आयोजित होगी और ये होगी कब? 2023 में होगी। कब होगी भैया? 2023 में। कहां पर आयोजित होगी ये आपको बताना है। फटाफट आंसर कीजिए भाई फर्स्ट। जो पहली ट्वेंटी ट्वेंटी बधिर के लिए क्रिकेट चैंपियनशिप है, वर्ल्ड चैंपियनशिप है, ये आपकी कहां पर आयोजित होगी? इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये केरला में होगी।
ठीक है भाई, मध्य प्रदेश में नहीं, मध्य प्रदेश को हम लोग सोया प्रदेश कहते हैं, मध्य प्रदेश को भारत का हृदय प्रदेश कहते हैं। यूपी जनसंख्या में नंबर वन है। लोकसभा सीट, राज्यसभा सीट, विधानसभा सीट, विधान परिषद सीट, इन सब में भैया यूपी नंबर वन है। राजस्थान की बात करोगे, एरिया में नंबर वन है। राजस्थान की बात करोगे तो यहाँ का एक प्रसिद्ध शहर है जोधपुर। इस जोधपुर को सन सिटी कहते हैं और जोधपुर को ही ब्लू सिटी भी कहते हैं। ठीक है भाई, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। इंडोमिटेबल एक ऑटोबायोग्राफी है, ये किससे संबंधित है? अरुंधति भट्टाचार्य, स्मृति ईरानी, शोभा खोटे या इनमें से कोई नहीं। क्या आंसर होगा भाई? बोलिए सुरभि जायसवाल, आंसर करिए भाई सारे लोग, सारे लोग आंसर करिए भाई। देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। इंडोमिटेबल ये ऑटोबायोग्राफी है, यह भाई किसकी है? अरुंधति भट्टाचार्य की। ठीक है, याद रहेगा। अगला सवाल है, यूरोप का राजनीति, सांस्कृतिक और विज्ञान का महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा है? मुंबई, लंदन, बर्लिन या मिलान? यूरोप का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण सांस्कृतिक केंद्र जो है भैया वो कौन सा है? एक बार तेजी से आंसर करोगे सारे लोग, फटाफट आंसर करिए तेजी से। यूरोप का सबसे बड़ा ये जो महत्वपूर्ण सांस्कृतिक केंद्र है ये भाई बर्लिन हो जाता है। क्या हो जाता है? बर्लिन। बर्लिन किस नदी के किनारे है? सप्री। और लंदन जो है ये किस नदी के किनारे है? टेम्स। ठीक है भाई। और इस लंदन में एक हेडक्वार्टर भी है, याद रखिएगा, एमनेस्टी इंटरनेशनल, इसका हेडक्वार्टर भी लंदन में है। अगला सवाल है भाई, निम्नलिखित में से किसका रंग हवा से स्पर्श करने पर स्लेटी कलर का हो जाता है? किसका रंग? क्रोमियम, सीसा, पारा या तांबा? हवा से स्पर्श करने पर जो स्लेटी कलर का हो जाता है वो कौन सा रंग हो जाता है भाई? किसका? देखो बहुत जबरदस्त सवाल है यार, बहुत ध्यान से इसको समझिएगा सारे लोग। पारा, इसको हम लोग क्विक सिल्वर बोलते हैं, यह आंसर नहीं होगा। स्लेटी हो जाता है सीसा। क्या हो जाता है? सीसा। आंसर है सीसा। पारा को क्विक सिल्वर कहते हैं। पारे का एक अयस्क है जिसको हम लोग सिनेबार कहते हैं। ठीक है। सीसा का एक अयस्क है जिसको हम लोग गैलेना कहते हैं। ठीक है। तांबे का एक अयस्क है जिसको हम लोग बोरनाइट कहते हैं।
अगला सवाल है भाई, एक्सेलेटर अधिकतम कितनी ऊंचाई तक कार्य कर सकते हैं? 40 फीट, 60 फीट, 100 फीट या 80 फीट? एक्सेलेटर कितनी ऊंचाई तक कार्य कर सकते हैं? फटाफट आंसर कीजिए भाई, बोलो भाई। देखते ना, चलायमान सीढ़ियां 60 फीट तक तो कार्य करेंगी, 60 फीट से ऊपर जाना है तो भैया लिफ्ट से जाओ, ठीक है। कौन सा सुमेलित नहीं है इनमें से? पोर्ट दिए गए हैं, एक तरफ कहां पर है स्थित ये दिया गया है, कौन सा कहां पर नहीं है ये आपको बताना है जो मिसमैच है। फटाफट आंसर कीजिए भाई। देखो बहुत बढ़िया सवाल है। मर्म गांव या मर्म गोवा गोवा में है, मुंद्रा आंध्र प्रदेश में नहीं, मुंद्रा आपका ये गुजरात में है, मुंद्रा जो है ये आपका गुजरात में है। मंगलौर कर्नाटक में है, बाकी पारादीप उड़ीसा में है, ये सब है, लेकिन ये वाला मिसमैच है, ये गुजरात में होना चाहिए, आंध्र प्रदेश में नहीं, ठीक है। अगला सवाल है, राय भैना और काड़ भैना ये किसकी उपजातियां हैं? भील, थारू, गोंड या बैगा? राय भैना और काड़ भैना ये किसकी है भाई? ठीक है भैया, साइड हो जाते हैं, फटाफट आंसर करोगे, ये किसकी उपजातियां हैं? तेजी से आंसर करेंगे। देखो राय भैना और काड़ भैना अगर पूछा जाएगा तो बैगा की, ठीक है। और 2011 की अगर जनगणना के हिसाब से देखोगे, 2011 की जनगणना के हिसाब से तो सबसे बड़ी जनजाति भील है, ठीक है। अगला सवाल, गदर पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? लाला हरदयाल, सोहन सिंह भाकना, केसर सिंह या पंडित काशीराम? क्या आंसर होगा? गदर पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? देखो गदर पार्टी के अगर संस्थापक अध्यक्ष की बात करोगे तो गदर पार्टी की स्थापना जो है वो 1913 में अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में हुई है, ठीक है। और इसके जो संस्थापक अध्यक्ष हैं वो सोहन सिंह भाकना है, याद रखिएगा। और जो केसर सिंह थतगढ़ इनका पूरा नाम था, ये केसर सिंह थतगढ़ ये भैया गदर पार्टी के पहले उपाध्यक्ष होते हैं, ये पहले उपाध्यक्ष होते हैं, ठीक है।
समझ लोगे भाई गदर पार्टी के बारे में। अध्यक्ष संस्थापक सोहन सिंह भाकना होते हैं, इसके अतिरिक्त केसर सिंह थतगढ़ उपाध्यक्ष होते हैं, लाला हरदयाल महामंत्री रहते हैं स्थापना के समय में, लाला ठाकुरदास धुरी संयुक्त सचिव रहते हैं और पंडित काशीराम मदरौली कोषाध्यक्ष रहते हैं। इसकी स्थापना अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में 1913 को की गई। ठीक है भैया, क्लियर हुआ। चलिए अगला सवाल, एक पीपल के पत्ते के ऊपर सूर्य की प्लेटिनम छवि किस पर अंकित है, कौन से पुरस्कार पर? पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री या भारत रत्न? देखो ये सारे के सारे सारे के सारे नागरिक सम्मान दिए गए हैं। सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भारत रत्न नंबर एक, नंबर दो पर पद्म विभूषण है, नंबर तीन पर पद्म भूषण है, नंबर चार पर पद्मश्री है। याद रहेगा, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, जिसमें पीपल के पत्ते के ऊपर जो सूर्य की प्लेटिनम छवि है वो आपकी अंकित है भारत रत्न। सारे लोगों को याद रहेगा भाई, हाँ या ना बोलिएगा। ठीक है, स्थापना इन सबकी पद्म पुरस्कारों की उन्नीस सौ चौवन में हुई। अगला सवाल है, केंद्रीय एवियन अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? केंद्रीय एवियन अनुसंधान संस्थान बोलोगे भाई फर्स्ट। सारे लोग यार लाइक और शेयर जरूर कीजिए, जितने लोग हैं फटाफट से लाइक और शेयर सारे लोग करेंगे। केंद्रीय एवियन अनुसंधान संस्थान है बरेली में है, और बरेली जो है इसको सुरमा नगरी भी कहते हैं, इसको सुरमा नगरी भी कहते हैं। बरेली आपका रामगंगा नदी के किनारे स्थित है, याद रखना है। चेन्नई की बात करोगे तो चेन्नई कूवम नदी के किनारे स्थित है। कलकत्ता की बात करोगे, कलकत्ता हुगली नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, अगला सवाल है, चमेली देवी जैन पुरस्कार जो है ये किस क्षेत्र से संबंधित है? साहित्य, विज्ञान, पत्रकारिता, कला। चमेली देवी जैन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है, एक बार आंसर कीजिएगा। कह रहा है थोड़ा स्पीड से पढ़ाओ, कुछ लोग कहते हैं सर थोड़ा आहिस्ता पढ़ाइए, कुछ लोग कहते हैं सर स्पीड से पढ़ाइए। हमको मध्यम गति रखनी है ताकि दोनों लोग उसमें आ जाएं भाई। ठीक है, देखो भाई ये जो चमेली देवी जैन पुरस्कार है आपका पत्रकारिता से रिलेटेड है। पत्रकारिता का सर्वोच्च सम्मान पुलित्जर पुरस्कार है।
साहित्य के क्षेत्र में भारत में सम्मान पूछा जाएगा तो ज्ञानपीठ एक सर्वोच्च सम्मान हो जाता है। इसके अलावा सरस्वती सम्मान भी है। विज्ञान क्षेत्र में कलिंग पुरस्कार दिया जाता है, यूनेस्को कलिंग पुरस्कार देता है विज्ञान क्षेत्र में। अगला सवाल है, मधुपुर या मधुदानव का नगर किसे कहते हैं? पानीपत, हिसार, मथुरा, मेरठ। मधुपुर या मधुदानव का जो शहर है वो बच्चे कहा जाता है मथुरा को। किसको कहते हैं? मथुरा को कहते हैं। ठीक है भाई, कौन सी नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे है। पानीपत को हम लोग बुनकरों का शहर कहते हैं, बुनकरों का शहर पानीपत कहते हैं। इसमें तीन युद्ध हुए हैं। पानीपत प्रथम युद्ध 1526, दूसरा 1556, तीसरा 1761 में। मेरठ को क्रांति नगर कहते हैं, क्रांति नगर कहते हैं। भारत की क्रीड़ा राजधानी भी कहते हैं, क्रीड़ा राजधानी भी कहते हैं, और कैंची नगर भी कहते हैं क्योंकि कैंची भी बनती है भाई यहाँ पर। तो मेरठ ये तीन नामों से जानते हैं। ठीक है, अगला सवाल, चार ग्रहों को गैस दानव का भाग कहते हैं, इनमें से कौन सा नहीं है? इनमें से गैस दानव कौन सा नहीं है? शुक्र, अरुण, शनि या वरुण। देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। ठीक है, टोटल ग्रह कितने? आठ है। सबसे बड़ा बृहस्पति, सबसे छोटा बुध, लाल ग्रह मंगल, सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा? गैनीमेड है। किसका है? बृहस्पति का। सबसे छोटा उपग्रह डीमोस। और अगर पूछा जाए सबसे अधिक CO2 किस पर, तो शुक्र पर। ठीक है भाई, सबसे अधिक उपग्रह किसके? तो शनि के। और चार ग्रहों में जो गैस दानव का भाग शुक्र नहीं है, शुक्र को भोर का तारा, सांझ का तारा, सबसे अधिक चमकीला ग्रह, और यहां पर कह सकते हो सबसे अधिक CO2 यहीं पर पाया जाता है। भारत का डेट्राइट किसको कहा जाता है? अहमदाबाद को या हैदराबाद को, बेंगलुरु को या चेन्नई को? भारत का डेट्राइट, देखो भाई भारत का डेट्राइट अगर पूछा जाएगा तो हम लोग कहते हैं चेन्नई। ठीक, बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी कहते हैं। बेंगलुरु को हम लोग भैया सिलिकॉन सिटी के नाम से बेंगलुरु शहर को जानते हैं। हैदराबाद को हम लोग हाईटेक सिटी कहते हैं। हाईटेक सिटी किसको कहते हैं? हैदराबाद को कहते हैं। हैदराबाद कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो आप कहोगे यार मूसी नदी के किनारे स्थित है। अहमदाबाद जो है ये साबरमती नदी के किनारे है। किसके किनारे है भैया? साबरमती नदी के किनारे स्थित है। और इसकी स्थापना अहमदाबाद की 1411 में हुई थी। किसने की थी? सुल्तान अहमद शाह ने।
ठीक है भाई, अगला सवाल, भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार की स्थापना किस वर्ष की गई? 1925, अठारह सौ तिरानवे, 1917 या अठारह सौ इक्यानवे? भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार की स्थापना पूछी जाएगी तो अठारह सौ इक्यानवे में। 1925 में काकोरी डकैती कांड होता है, काकोरी कांड 1925। 1925 में सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनती हैं कानपुर अधिवेशन में। अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद कहाँ गए? शिकागो गए सर्वधर्म सम्मेलन में भाग लेने के लिए। 1917 में एनी बेसेंट कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनती हैं कलकत्ता अधिवेशन में। सेरछिप जिला किससे संबंधित है? राजस्थान, सिक्किम, गोवा, मिजोरम। सेरछिप डिस्ट्रिक्ट भैया किससे रिलेटेड है? एक बार तेजी से आंसर करेंगे भाई सारे लोग। बहुत बढ़िया, शिवम, दीपक, सारे लोगों का बहुत बहुत स्वागत है भाई। फटाफट से तेजी से आंसर करते रहेंगे सारे लोग, session को लाइक और शेयर जरूर करते रहेंगे। सेरछिप जिला बच्चा मिजोरम में है, मिजोरम में है। गोवा की राजधानी अगर कभी भी पूछा जाएगा पणजी, मंडवी नदी यहीं पर है। सिक्किम नेपाल से लगता है, चाइना से लगता है, भूटान से, तीन देशों से स्पर्श करने वाला सिक्किम है। भारत का पहला पूर्ण जैविक राज्य, भारत का पहला पूर्ण जैविक राज्य भी आपका सिक्किम ही डिक्लेयर किया गया था। ठीक है भाई, चलिए अगला सवाल। कुछ लोग बैंगनी रंग के रिबन पहनकर के एक दिन को सेलिब्रेट करते हैं, वो कौन सा दिन होता है? 21 जून, 4 फरवरी, 8 मार्च या 5 जून? बैंगनी रंग का रिबन पहनते हैं और बैंगनी रंग का रिबन ये इंटरनेशनल वुमेन्स डे पर, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो अभी हाल ही में मनाया गया, 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे मनाते हैं भाई। ठीक है, ये वर्ल्ड कैंसर डे मनाते हैं। 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस, ये आपका 5 जून को मनाया जाता है। अगला सवाल है, राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार कौन होता है? राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति, कौन होता है भाई? फटाफट आंसर करोगे। राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार, देखो राष्ट्रपति शासन प्रशासन के बारे में सब कुछ जानकारी किससे प्राप्त करता है? प्रधानमंत्री से, मुख्य सलाहकार होते हैं। ठीक है भैया, लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला साहब है। कौन से नंबर की लोकसभा चल रही है? 17वीं चल रही है। ओम बिरला साहब लोकसभा स्पीकर है। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, किस वंश में सती प्रथा का प्रथम उदाहरण मिलता है? चालुक्य, पल्लव, गुप्त या मौर्य? सती प्रथा का पहला उदाहरण भैया किसमें मिलता है? देखो, सती प्रथा का पहला साक्ष्य 510 ईस्वी में मध्य प्रदेश के सागर नामक स्थान से एक अभिलेख प्राप्त होता है, एरण। यह गुप्त राजा भानुगुप्त का अभिलेख है। तो जब हमने कह दिया गुप्त राजा भानुगुप्त, तो आंसर क्या होगा? गुप्त। और गुप्त वंश के संस्थापक कौन है? श्रीगुप्त।
ठीक है, पल्लव वंश के संस्थापक कौन है? तो याद रखना है सिंह विष्णु पल्लव के संस्थापक है। मौर्य के चंद्रगुप्त मौर्य है। अगला सवाल, विटामिन एच के नाम से किसे जाना जाता था? देखो बी वन थायमीन है, बी टू राइबोफ्लेविन है, बी थ्री नियासिन है, बी फाइव पेंटोथेनिक एसिड है, बी सिक्स पायरिडॉक्सिन है, बी सेवन बायोटीन है, और इसी बी सेवन बायोटीन को विटामिन एच भी कहते थे। बी नाइन फॉलिक एसिड है, बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन है। तो विटामिन एच हम लोग बी नाइन को नहीं, किसको कहते हैं? बायोटीन को कहते हैं, बी सेवन को। बी ट्वेल्व ये साइनोकोबालामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। ठीक है, और विटामिन के आविष्कारक किसको मानते हैं? कैसिमर फंक को, सी फंक को। दो तरीके के हैं, जल में घुलनशील होने वाले, बसा में। जल में बी और सी हैं, बसा में ए, डी, ई और के, ये बसा में घुलनशील है। ठीक है भैया, क्लियर हुआ। अगला सवाल, मुंबई किसका मुख्यालय है? भेल, टीसीएस, एचसीएल या इंफोसिस? फटाफट आंसर कीजिए भाई, बोलिए सारे लोग जल्दी से, फास्ट। देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है, इसका आंसर हो जाएगा आपका टीसीएस। ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिंजी किला किस राज्य में स्थित है? जिंजी राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। जिंजी का किला भैया कहां पर स्थित है? एक बार तेजी से आंसर कीजिएगा। देखो यार, जो जिंजी का किला है वो आपका तमिलनाडु में स्थित हो जाता है। ठीक है, याद रहेगा। राजस्थान की अगर कभी भी बात करते हो, क्षेत्रफल में भैया नंबर वन है राज्य। मध्य प्रदेश पहले नंबर वन था, छत्तीसगढ़ निकलने के बाद राजस्थान हो गया। सोयाबीन और अफीम दोनों के उत्पादन में नंबर वन है। कॉर्न फेस्टिवल, चिली फेस्टिवल दोनों मध्य प्रदेश में मनाया गया था। महाराष्ट्र तमाशा लोक नृत्य, लावड़ी लोक नृत्य, और भारत की जो आर्थिक राजधानी है वो इसकी राजधानी है मुंबई, महाराष्ट्र की। कालेश्वरम परियोजना किस नदी पर है? गंगा, कृष्णा, माही, गोदावरी। फटाफट आंसर करोगे, कालेश्वरम परियोजना। धन्यवाद भैया। जयप्रकाश मौर्य जी कैसे हो? जेपी बाबू कैसे हो? देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। कालेश्वरम अगर पूछा जाएगा गोदावरी, गोदावरी को हम लोग वृद्ध गंगा भी कहते हैं। गोदावरी की बात करेंगे तो इसको प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी भी है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। गोदावरी नासिक शहर इसके किनारे स्थित है। ठीक है भाई, याद रहेगा, क्लियर है। दक्षिण गंगा, वृद्ध गंगा, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी, नासिक शहर इसके किनारे स्थित है। माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है, कर्क रेखा को दो बार काटती है। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है, भारत में विस्तार 2510 किलोमीटर, टोटल लंबाई 2525 किलोमीटर। कृष्णा की बात करेंगे, नागार्जुन सागर बांध, नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर है। कृष्णा नदी पर के किनारे दो शहर हैं, अमरावती और विजयवाड़ा, याद रखिएगा। अगला सवाल, नर्मदा और ताप्ती की दरार घाटियों के बीच में कौन सा है? बोलो भाई फटाफट। बीजेपी ने पहाड़िया मंडी में की ईवीएम की चोरी, ये कहां से तुम स्रोत लाए हो भाई? हाँ मामला चल रहा है यार ईवीएम वाला, लेकिन कोई ऑथेंटिक नहीं है उसका। देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। ये जो नर्मदा और ताप्ती की दरार घाटियां हैं ये विस्तृत हैं भैया आपकी सतपुड़ा, ठीक है, सतपुड़ा हो जाएगा। अरावली की बात करेंगे, ओल्डेस्ट माउंटेन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पधार नृत्य जो है ये किस राज्य से संबंधित है? महाराष्ट्र, राजस्थान, दिल्ली, गुजरात। पधार नृत्य ये किससे संबंधित है भाई? बोलोगे सारे लोग, फटाफट से सटीक आंसर करते रहिए, शानदार जानदार। धन्यवाद भैया राजेश रंजन। इसका सही उत्तर हो जाएगा पधार नृत्य जो है वो गुजरात में। आप में से जो भी विद्यार्थी अनअकैडमी पर किसी कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं जरूर कमेंट सेक्शन में वाई लिख के बताएंगे, और सब्सक्रिप्शन लेने पर एक कोड का प्रयोग जरूर करिएगा। ये है हमारा रेफरल कोड, कैपिटल लेटर में ए बी सर्टेन लगाना है, ए बी सर्टेन, इससे डिस्काउंट मिलेगा, हमारे साथ जुड़े हुए रहेंगे। इसका आंसर हो जाएगा भैया गुजरात पधार नृत्य, ठीक है। राजस्थान का तेरह ताली है, राजस्थान का करागम तमिलनाडु का हो जाता है, कालबेलिया राजस्थान का हो जाता है। कौन सा सही नहीं है इनमें से? फटाफट आंसर करेंगे। चार स्टेटमेंट हैं, आपको बताना है कौन सा सही नहीं है।
विश्वजीत अपने क्वेश्चन ध्यान दो, इधर उधर देखोगे फिर एग्जाम में इधर उधर देखोगे, तुम्हारा सही है और उनका सही है, समझ रहे हो ना। अपने पे कंसंट्रेट करो आंसर देने पे। इसका सही आंसर हो जाएगा भाई इंदिरा सागर बांध जो है वो कृष्णा नदी पर नहीं, इंदिरा सागर बांध नर्मदा नदी पर है। बाकी सब सही है। सरदार सरोवर नर्मदा पर, शिव समुद्रम कावेरी पर, टिहरी बांध भगीरथी नदी पर। तो ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। टिहरी जो है ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आचार्य देवव्रत किस राज्य के राज्यपाल थे? आचार्य देवव्रत रहे इनमें से किस राज्य के राज्यपाल? तो आपको हो गया यार गुजरात के। ठीक है, अगला सवाल, विश्व पशु चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पशु चिकित्सा दिवस, फटाफट आंसर कीजिए भाई फास्ट। विश्वजीत हमेशा याद रखो, देखो मैं डेली क्लास लेता हूँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं हमेशा क्लास में अपने क्वेश्चन को मतलब नहीं, कोई आ गया कोई विशेष तो जरूर कमेंट करेंगे, सब पूरे क्लास में उन्हीं में खोए रहेंगे। तो भैया अपना समय बर्बाद कर रहे हो, फिर कहोगे अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत, तो वो कंडीशन ना आने दो। अभी समय मिला है, अपने समय को कैश कीजिए, बढ़िया से मेहनत कीजिए और अपने माता पिता का सपना साकार कीजिए। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है ना? कुछ लोग को कहेंगे नहीं गुरुजी तो ये कहते रहते हैं, तो उनके सोचने ना सोचने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो पढ़ने वाले हैं वो पास होते रहेंगे। ठीक है ना। इसका आंसर हो जाएगा विश्व पशु चिकित्सा दिवस 24 अप्रैल को। ठीक है, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, 18 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस। ठीक है भाई, अगला सवाल है, लेंगपुई हवाई अड्डा ये किस राज्य में है? लेंगपुई, बोलो भाई, लेंगपुई हवाई अड्डा जो है ये आपका किस राज्य में है? आंसर क्या होगा? सत्तारिया असम का है भाई। सत्तारिया, अंकिया नट, बुगुरुम्बा, महाराष्ट्र, नटपूजा, खेल गोपाल, बिहू सब असम के। लेंगपुई हवाई अड्डा जो है ये आपका मिजोरम में है। और मिजोरम की राजधानी क्या है?
आइजोल है। तेलंगाना 2 जून 2014 को स्थापना हुई है। ठीक है, अगला सवाल है, भारतीय सिविल सेवा शुरू करने का अधिकार किसके पास है? राज्यसभा, उपराष्ट्रपति, संसद या राष्ट्रपति? सिविल सेवा यानी कि अखिल भारतीय सिविल सेवा, ऑल इंडिया सर्विस तीन है, Indian administrative service, Indian police service, Indian forest service, one सेवा। ये तीन अखिल भारतीय सेवाएं, इनके अलावा सब केंद्रीय सेवाएं हैं। आईआरएस केंद्रीय सेवा, आईआरटीएस केंद्रीय सेवा, इंडियन फॉरेन सर्विस केंद्रीय सेवा। और आर्टिकल नंबर 312 से राज्यसभा के पास में ऑल इंडिया सर्विस के सृजन का विशेष तरीके से गठन करने का अधिकार है। ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट का आर्टिकल पूछा जाएगा तो आर्टिकल आप 63 बताना यार। संसद का आर्टिकल पूछा जाएगा 79 बताना। प्रेसिडेंट का आर्टिकल पूछा जाएगा 52 बताना। ठीक है भैया, सारे लोगों को क्लियर हो रहा है। अगला सवाल है, राज्य के महाधिवक्ता, जिनको हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं एडवोकेट जनरल, ये आर्टिकल नंबर 165 में है। ठीक है, ये अपना इस्तीफा किसको सौंपेंगे? जब राज्य का मामला होता है तो किसको सौंपेंगे भाई? राज्यपाल को। इनसे कोई लेना देना नहीं, इनसे कोई लेना देना नहीं, इनसे कोई लेना। अब ये अलग बात है, केंद्र में अटॉर्नी जनरल और राज्य में एडवोकेट जनरल लगभग एक ही बराबर है। ये राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी है एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल केंद्र का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। ठीक है, अगला सवाल है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय का गठन कब हुआ? फटाफट आंसर करेंगे, सर्वोच्च न्यायालय का गठन कब हुआ? जरूर प्रोवाइड करा देंगे भाई। एक बजे से अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लास है, तो आप सभी लोग जरूर जुड़िएगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा भैया आपका 1950। 1950 में 15 मार्च को प्लानिंग कमीशन भी बनता है। उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना होती है। याद कर लेना भैया, इस समय नाटो बड़ा चर्चा में है, हेल्प नहीं कर रहा है यूक्रेन की। यूक्रेन सीधे सीधे कह रहा है यार तुम हेल्प नहीं कर रहे हो हमारी। हथियार सभी देश दे रहे हैं, जा रहे हैं, लेकिन प्रत्यक्ष तौर पर अपनी आर्मी को ही नहीं दे रहा है। ठीक है, पचपन में एसबीआई की स्थापना, ब्रिटेन में जो संसद थी वहां पर अब बोले भाई जेलेंस्की साहब, तो खड़े हो गए लोग स्वागत में, तालियां बजाने लगे आज बहादुरी के लिए। ये आप लोगों ने देखा था, आज दिखाया गया था भाई न्यूज में। अगला सवाल, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं किस देश से? आंसर करिएगा भाई।
देखो नॉर्मन बेरलॉग जो हैं, नॉर्मन बेरलॉग ये आपके अमेरिका के नागरिकता है, बाद में इन्होंने कर्मभूमि कहाँ की बनाई भाई है, तो मैक्सिको की। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पाके पागा हार्नबिल फेस्टिवल ये कौन से राज्य का राज्योत्सव है? पाके पागा, फटाफट आंसर करेंगे भाई। फर्स्ट दिग्विजय, सुभोजीत, मनोज, ज्योति यादव, सारे लोग आंसर करिए भाई। ये जो पाके पागा हार्नबिल फेस्टिवल है आपका, पाके पागा, ये आपका हो जाता है बच्चे अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? तो आप कहोगे यार ईटानगर है। ठीक है भाई, याद रहेगा। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। और हृदय प्रदेश भी भारत का मध्य प्रदेश है। दीक्षा डागर किस खेल से संबंधित है? Polo, cricket, hockey, golf. Diksha Dagar बोलोगे भाई? बिल्कुल है। जो भी विद्यार्थी अनअकैडमी पर कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं, देखिए रेलवे का मिलेगा, ssc का मिलेगा, बैंकिंग का मिलेगा, यूपीएससी का मिलेगा, आरपीएससी का मिलेगा, रीट का मिलेगा, कैट का मिलेगा, आईआईटी का मिलेगा, नीट का मिलेगा। हर एक सब्सक्रिप्शन आपके अनअकैडमी पर है। जो भी तैयारी कर रहे हैं आप या आपके परिचित, वो सभी लोग डिस्काउंट भी प्राप्त करिए ए बी सर टेन कोड लगा करके, इसके माध्यम से आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। ठीक है, तो जो कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है वाई लिख करके अपने कोर्स का नाम जरूर लिख देगा जिसका लेना चाहते हो। दीक्षा डागर आपकी गोल्फ से रिलेटेड है। पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं इसलिए चौगान खेलते हैं। क्रिकेट से related trophy, Ranji trophy, Duleep trophy, Sheesh Mahal trophy, Sharjah trophy, सब क्रिकेट से रिलेटेड है। हाँ भाई मिल जाएगा आपको कॉम्पिटिशन का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ग्यारह जुलाई, ग्यारह अक्टूबर, अट्ठारह जुलाई या इनमें से कोई नहीं? बोलोगे भाई फर्स्ट। हाँ सीजीएल के लिए है ज्योति यादव, सीजीएल का सब्सक्रिप्शन आज लीजिए आप, सीजीएल का सब्सक्रिप्शन जरूर लीजिए और हमारी सीजीएल की क्लासेस से जुड़िए। कोड जरूर लगा लीजिएगा ए बी सर्टेन। हाँ फर्स्ट ग्रेड का भी है भाई बिल्कुल। इसका आंसर हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों ग्यारह अक्टूबर। ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस, अट्ठारह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पहली धातु मनुष्य द्वारा उपयोग की गई? देखो हम लोग कहते हैं जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो आपकी कांस्ययुगीन सभ्यता है। वो कैसी है? वो एक कांस्ययुगीन सभ्यता है इंडस वैली सिविलाइजेशन।
और इसमें जो पहली धातु है कॉपर में, याद रखिएगा जब भी कॉपर में टिन मिलाया गया तो हम लोग कहते हैं कांसा बना। ठीक है, तो यहां पर जो उपयोग की गई थी वो भैया कौन सी हो जाएगी? ना ये होगा, ना ये होगा, ना ये होगा, तांबा होगा, क्योंकि कॉपर में जब टिन मिलाया गया होगा तभी तो कांसा बना होगा, तो तांबा कह सकते हो। अगला सवाल है, कौन सी ग्रंथि पाचन एंजाइम को जारी नहीं करती है? लीवर, स्लेवरी, इंटेस्टाइनल या पेंक्रियाज? देखो भाई, डाइजेस्टिव जूस को, पाचक एंजाइम को जो नहीं जारी करती है वो है आपकी लीवर। ये भी भाई टाइलिन, माल्टोज, ये सब एंजाइम है तो पाचक एंजाइम, ठीक है। और यहां से भी भाई देखते हैं, इसे यहां से पैंक्रियाटिक जूस भी निकलता है, तो ये भी आपका हो जाएगा। भारत के लोकपाल में कितने गैर न्यायिक सदस्य हैं? लोकपाल में देखो, भारत के लोकपाल के अध्यक्ष हैं पिनाकी चंद्र घोष। आठ सदस्यीय होता है, चार और चार, चार जो हैं वो न्यायिक हैं और चार जो हैं वो गैर न्यायिक हैं। ठीक है, तो टोटल कितने हो गए यार आपके? आठ हो गए, लेकिन गैर न्यायिक पूछे गए हैं तो आप चार बताओगे, टोटल पूछे जाए तो आठ बताओगे। ठीक है, और इनका जो लोकपाल के सदस्य और अध्यक्ष होते हैं उनका कार्यकाल पाँच बटे सत्तर होता है, या तो पाँच साल पहले उनके रिटायरमेंट के हो जाएं, मतलब कार्यकाल के, या उनकी आयु सत्तर वर्ष पहले पूरी हो जाए, जो भी पहले पूरा हो जाएगा वो रिटायर कर जाएंगे। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय आहार दिवस प्रतिवर्ष मनाते हैं कब? बोलोगे भाई? मनोज, सारिका, शीतल सिंह, स्टनिंग, दिग्विजय, विश्वजीत, रवि, उर्मी। इसका सही उत्तर भाई क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका छह मई। ठीक है, पंद्रह मई बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल फैमिली डे, पंद्रह मई। अगला सवाल है, उन्नीस नवंबर को किस दिवस के रूप में मनाते हैं? विश्व हरित दिवस, विश्व निर्धनता दिवस, विश्व शौचालय दिवस या विश्व स्वच्छ जल दिवस? फटाफट आंसर करेंगे भाई, फास्ट। देखो यार, ये जो उन्नीस नवंबर को मनाते हैं, उन्नीस नवंबर को बच्चे मनाया जाता है आपका शौचालय दिवस। ठीक है भैया। अगला सवाल, कौन भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है? रत्नागिरी, जयपुर या सुंदरगढ़ खान या बैलाडीला? मशीनीकृत खान कौन सी सबसे बड़ी है? डे अनलिमिटेड है, सब थोड़े याद करने हैं, इंपॉर्टेंट याद करने हैं, जो मैं कराऊं वो याद कर लो, एक फंस जाएगा, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं डे।
इसका आंसर हो जाएगा बैलाडीला की खान। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, सिंधु घाटी सभ्यता के ईंटों का अनुपात कितना था? देखो ऐसे समझो, ठीक है, चार सेंटीमीटर लंबाई, चौड़ाई दो सेंटीमीटर, मोटाई एक सेंटीमीटर, तो four ratio two ratio one ये था भाई। तो आंसर क्या हो जाएगा? आकार कैसा था इंडस वैली का? तो आकार त्रिभुजाकार है। क्षेत्रफल कितना है? बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ किलोमीटर स्क्वायर, ये क्षेत्रफल है भैया। ठीक है बच्चे, क्लियर है ना? चलिए, निम्नलिखित में से राज्यसभा में किसका प्रतिनिधित्व नहीं है? केरल, चंडीगढ़, वेस्ट बंगाल, असम। राज्यसभा में भाई चंडीगढ़ की, चंडीगढ़ में राज्यसभा की कोई सीट नहीं है। चंडीगढ़ के आर्किटेक्ट कौन थे? तो ली काबुर्जियर। यहाँ पे एक रॉक गार्डन बना है, उसके नेकचंद थे। ठीक है, केरल की बात करोगे तो याद रखना है यार, सबरीमाला मंदिर केरल में है, शांत घाटी केरल में है, सबसे पहले मानसून केरल में आता है। ठीक है, सबसे अधिक लिंगानुपात, सबसे अधिक साक्षरता केरल में है। वेस्ट बंगाल की बात करोगे जतरा लोक नृत्य है। वेस्ट बंगाल की बात करोगे कोलकाता कैपिटल हो जाती है भाई। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस राज्य में टिन अयस्क का प्रमुख भंडार है? असम, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल। टिन अयस्क का प्रमुख भंडार किसमें है भाई? हाँ, राज्यसभा सीट के लिए बिल्कुल उठाया था मुद्दा। इसका आंसर हो जाएगा भाई, टिन अयस्क का प्रमुख भंडार कौन सा हो जाएगा? तो छत्तीसगढ़ कह सकते हैं। ठीक है, अगला सवाल, मानव शरीर का तापक्रम जाड़ों में घट जाता है, गर्मियों में बढ़ जाता है, ना जाड़ों में घटता है ना गर्मियों में बढ़ता है, या जाड़ों में बढ़ जाता है। क्या आंसर होगा? मानव शरीर का तापमान हमेशा एक सा रहता है, ना घटता है ना बढ़ता है। अंदर का टेम्परेचर हमारा सबका एक ही सा है। निम्नलिखित में से कौन सा सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है? भीतरकनिका, सुंदरवन, गहिरमाथा या मन्नार की खाड़ी?
बिल्कुल रवि कुमार भैया तुम्हारा नाम ले लिया। रवि कुमार, क्रिस्टोफर, विकास, सुखदेव चौधरी, सारे लोगों को भैया नाम ले लिया। अभी इसके बाद एक बजे session होगा अनअकैडमी लर्नर ऐप पर, तो उस पर सभी लोग जुड़िएगा, ठीक है भैया। एक बजे session होगा अनअकैडमी लर्नर ऐप पर, उस पर सभी लोग जुड़िएगा। सारे लोग एक बार लाइक और शेयर जल्दी से कर दीजिए। राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा भाई मन्नार की खाड़ी। गहिरमाथा उड़ीसा में, सुंदरबन टाइगर रिजर्व वेस्ट बंगाल में, भीतरकनिका भी उड़ीसा में। मानव गुर्दे में जो पथरी है वो किसकी वजह से बनती है? Calcium acetate, calcium oxalate, sodium acetate या सोडियम बेंजोएट। ये तो फलों के संरक्षण के लिए होता है, ये भी नहीं, ये भी नहीं। सही उत्तर हो जाएगा भाई कैल्शियम ऑक्सलेट। अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाते हैं? एक मई, ग्यारह अक्टूबर, एक दिसंबर या चौबीस जनवरी। अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस की जब भी बात करते हो तो अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस ग्यारह अक्टूबर को, एक मई को अंतरराष्ट्रीय श्रम दिवस, एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे, चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस। अगला सवाल है भाई, उन्नीस सौ इक्यानवे के विघटन से संबंधित कौन है? अमेरिका, घाना, कजाकिस्तान, रसिया। पहले यूएसएसआर था भाई, उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन हो गया सोवियत संघ का, तब उत्पत्ति हो गई यार रूस की। तो ये तो बहुत बार सवाल मैंने पूछा है, ठीक है, क्लियर है सारे लोगों को? तो क्वेश्चन आपके यहीं तक रखता हूं, दूसरी चीज देख लोगे भाई। सभी लोग अभी तुरंत क्लास के बाद इनरोलमेंट कर लेंगे सभी लोग, और फ्री में इनरोलमेंट करना है ए बी सर टेन कोड लगा करके। कहां पर कोड लगेगा? ये जो नीचे लिखा हुआ ना यूज कोड, बस फ्री में इनरोलमेंट करना है। और तेरह तारीख को बारह बजे एक टेस्ट देना है, शानदार जानदार प्राइस, साठ मिनट में साठ क्वेश्चन। तेरह मार्च को टेस्ट है, लैपटॉप प्राइस में है, बहुत सारे फोन हैं, डिजिटल क्लॉक्स हैं, बहुत सारा आपका प्राइस है। सभी लोग इनरोलमेंट कर लेना भैया इसमें, जितने लोग जुड़े हुए हो, ठीक है, याद रहेगा। ये रिपोर्ट एंड विन है। और भैया session अच्छा लगा हो अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।